17 जुलाई से सावन माह शुरू हो गया है ये महीना भगवान शिव को समर्पित होता है हिंदु धर्म में इस माह का काफी महत्व है माना जाता है कि सावन के पावन अवसर पर भगवान भोले के उपासना करने पर भगतों की हर मनोकामना पूरी हो जाती है इस बाव सावन में चार सुमवार पढ़ रहे है पहला सुमवारी व्रत 22 जुलाई से सुरू हो गया है और आखरी सुमवारी 12 अगस्त को है सावन के महीने में एक बात और खास है कि इस महीने में मंगल वार का व्रत भगवान स्यू की पत्नी पारवती के लिए किया जाता है सावन में किये जाने वाले मंगल व्रत को मंगला गौरी व्रत कहा जाता है आईए आपको बताते हैं सुमवारी व्रत में कैसे करे भगवान भोले को प्रसन सुमवार को सुबासनान करके एक तामबे के लोटे में अक्षत, दूद, पुस, बेलपत्र आदी डाले इसके बाद शिव के मंदिर जाएं और वहां शिवलिंग अविशेख करें पूजन समागरी में दूद, दही, शहद, घी, चीनी, पंचामरित, वस्त्र, चंदन, जनेव, रोली, बेलपत्र, अक्षत, आगधतूरा, फूल, भांग, पानसुपारी, इलाइची, कमलगट्टा, प्रशाद, लौंग, मेवा, भगवान भुले पर चड़ाएं इस दौरान ओम नमस्विवाय का जाप करें सबसे जरूरी और खास बात ये है कि इस दिन पूजा करते समय सुमवार वरत का कथा जरूर सुने क्योंकि बिना वरत कथा सुने, पूजा पूर्ण नहीं माना जाता है